दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है मनी पांडे और आप देख रहे हैं Bestan Banks. दोस्तों आज के इस video में मैं आपके लिए लेके आ चुका हूं Indian Bank Allahabad bank का Online Account Opening. आप किस तरीके से घर बैठे Indian Bank Allahabad bank में एक ऑनलाइन बैंक अकाउंट खोल सकते हैं, इन सभी का डिटेल इस video में आपको बताएंगे। स्टेप बाय स्टेप खाता खोल के भी आपको दिखाएंगे। दोस्तों प्रीवियसली यहाँ पर Indian Bank Allahabad bank ने वीडियो केवाईसी वाला अकाउंट को भी लॉन्च कर दिया है, जो कि नया नया अकाउंट है। दोस्तों सबसे बड़ी बात, Indian Bank और इलाहाबाद बैंक दोनों ही बैंक मर्ज हो चुके हैं और अब एक ही बैंक बन चुके हैं। दोस्तों अब चलिए देखते हैं इसके कुछ बेनिफिट्स के बारे में। दोस्तों इलाहाबाद बैंक और Indian Bank यहाँ पर आपको एक सरकारी बैंक है और ये दोनों मर्ज होने के बाद एक बहुत ही अच्छे खासे लेवल की बैंक बन चुकी है। इसके अलावा यहाँ पर खाता खोलने के बाद तुरंत की तुरंत आपको अकाउंट नंबर, एफएससी कोड देखने को मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पर आपको mobile banking, internet banking, chequebook, ATM card की सुविधा भी मिल जाएगी। खाता खोलने के बाद आपका जो पासबुक है वो आप ब्रांच से जाके ले सकते हैं। साथ ही आपका चेकबुक और एटीएम कार्ड बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा और वो आपके घर के एड्रेस पे डिलीवर कर दिया जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं किस तरीके से आपको Indian Bank Allahabad bank के साथ एक ऑनलाइन बैंक अकाउंट ओपन करना है। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और लाइक के बटन पे एक बार जरूर ठोक दें।
दोस्तों Indian Bank Allahabad bank के साथ अपना एक ऑनलाइन बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए आपको सबसे पहले हमारे video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक Account Opening का लिंक मिलेगा। उस लिंक पे क्लिक करके आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है या फिर आपको जाना है गूगल पे और सर्च करना है यहाँ पर Indian Bank. सर्च करने के बाद गूगल में आपको दूसरा नंबर जो भी रिजल्ट दिखेगा www.indianbank.in, इसी वाले वेबसाइट को यहाँ पर आपको ओपन करना होगा। जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन कीजिएगा डायरेक्टली आप उसी वेबसाइट पे आइएगा जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अब यहाँ पर खाता खोलने के लिए सबसे पहले अगर आप इस प्रोसेस को मोबाइल फ़ोन से कर रहे हैं तो आपको क्रोम ब्राउजर से सारा प्रोसेस करना है और क्रोम ब्राउजर को डेस्कटॉप मोड में कर लेना है। यहाँ पर अब क्या करना है, खाता खोलने के लिए आपको ऊपर की तरफ यहाँ पर यूजफुल लिंक्स का बटन देखने को मिल जाएगा। इसी के अंदर आपको ऑनलाइन सर्विसेज का एक बटन देखने को मिलेगा। आपको ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करना होगा। ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करने के बाद नीचे आना है और यहाँ पर आपको online SB account opening through video का ऑप्शन देखने को मिलेगा। खाता खोलने के लिए आपको online SB account opening through video KYC वाले बटन पे यहाँ पर क्लिक करना होगा, सबसे पहले वाले ऑप्शन पे। अब यहाँ पर Account Opening का पेज आपके सामने कंप्लीट खुल करके आ जाएगा। एक पॉपअप यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जहाँ पर बताया जाएगा कि यहाँ पर आपको Aadhaar card, PAN card, white एक पेपर, साथ ही ब्लैक या फिर ब्लू पेन आपको रखना होगा। वीडियो केवाईसी के दौरान ये नोटिफिकेशन है तो इसे आपको क्लोज कर देना है। अब यहाँ पर आपको फॉर्म फिल करना होगा। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर आपसे आपका नाम मांगा जाएगा। जो भी आपके आधार कार्ड में नाम है वो नाम आप यहाँ पर भरेंगे। फिर यहाँ पर मोबाइल नंबर भरेंगे और नीचे यहाँ पर अपना ईमेल आईडी इस बॉक्स में भर देंगे।
दोस्तों, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जो भी आप यहाँ पर भरेंगे वहीं आपके बैंक के खाते से लिंक हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर नीचे के बॉक्स में आपको यहाँ पर नीचे दिखे, दिखाए जा रहे कैप्चा को भरना होगा, यानी आपके डिस्प्ले पे इस तरीके का कुछ कैप्चा दिख रहा होगा। जब भी आप फॉर्म फिल करेंगे सेम टू सेम यही वाला कैप्चा आपको ऊपर वाले बॉक्स में भरना होगा। अगर आपको कैप्चा में कोई दिक्कत आ रहा है तो आप रिफ्रेश इमेज पे क्लिक करके दूसरा कैप्चा भी मंगा सकते हैं। तो यहाँ पर इसे आप भर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन के बॉक्सेस दिख रहे होंगे। सभी टर्म्स एंड कंडीशन के बॉक्सेस पे आपको एक्सेप्ट करना होगा। पहले वाले टर्म्स एंड कंडीशन के बॉक्स पे टिक कीजिएगा तो यहाँ पर एक जो है फॉर्म खुल करके आ जाएगा, आपको सिंपली उसे कट कर देना है। उसके बाद दूसरे पे टिक करना है, तीसरे पे, चौथे पे टिक करने के बाद आपको सबमिट बटन पे यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपने जो भी मोबाइल नंबर भरा है उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी बैंक द्वारा सेंड किया जाएगा। यहाँ पर उसका एक पॉपअप आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ओके बटन पे क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पर जो भी ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आया है उस ओटीपी को आप यहाँ पर भरेंगे। उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। ओटीपी जैसे ही आपका वेरीफाई हो जाता है, यहाँ पर एक पॉपअप आपको देखने को मिल जाएगा जहाँ पर लिखा होगा OTP has been verified successful. यहाँ पर ओके करना है। अब यहाँ पर आपसे आपके आधार कार्ड का डिटेल मांगा जाता है। यहाँ पर इस वाले बॉक्स में आपको कंप्लीट अपने आधार कार्ड का नंबर भर देना है। आधार नंबर को यहाँ पर भरने के बाद आप सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद एक पॉपअप खुल के आएगा जहाँ पर आपको बताया जाएगा कि आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी यहाँ पर सेंड किया किया गया है UIDAI के द्वारा। तो यहाँ पर आपको ओके पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फ़ोन के नंबर में चेक करना होगा, जो भी मोबाइल फ़ोन का नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक है वहाँ पर जो है एक ओटीपी यहाँ पर आधार कार्ड द्वारा सेंड किया गया है। तो सिंपली उस ओटीपी को आपको इस वाले बॉक्स में एंटर करना होगा और उसके बाद आपको वेरीफाई आधार ओटीपी पे क्लिक कर देना है। वेरीफाई आधार ओटीपी पे क्लिक करते ही आपका ओटीपी वेरिफिकेशन यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो है आपके आधार कार्ड से आपका कुछ डिटेल ऑटोमेटिक यहाँ पर ले लिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आपका जो फोटो है वो आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जो जेंडर है, आपका एड्रेस है और साथ ही आपका पिन कोड, सभी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा आपको कुछ एडिशनल डिटेल यहाँ पर भरने होंगे। उसके लिए आपको यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको इन्हें अपना स्टेट बताना होगा, कौन से राज्य से आप बिलोंग करते हैं। इसके लिए आप यहाँ पर सेलेक्ट बटन पे क्लिक करके आप यहाँ पर अपने राज्य को सेलेक्ट करेंगे, कौन से राज्य से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर राज्य सेलेक्ट करने के बाद आप डिस्ट्रिक्ट पे क्लिक कीजिएगा और अपने डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद से यहाँ पर आप जैसे ही राज्य और डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा, फिर यहाँ पर आपको ब्रांच सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिया जाएगा। आप यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर ब्रांच वाले बटन पे यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, सेलेक्ट के बटन पे, तो आपके यहाँ पर एरिया में यानी आपके डिस्ट्रिक्ट में जो भी ब्रांचेस होंगे उसका लिस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। मैं यहाँ पर सभी लिस्ट आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ कुछ सिक्योरिटी रीज़न के कारण, चूँकि यूट्यूब हमें अलाउ नहीं करता है। तो यहाँ पर जो है आपको सबसे पहले स्टेट सेलेक्ट करना है, फिर आपको यहाँ पर क्लिक करके डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है लिस्ट में से, और यहाँ पर जो है आपको उसके बाद ब्रांच का ऑप्शन खुल जाएगा। तो यहाँ पर जो है जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट में ब्रांच होंगे वो सभी का लिस्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपके नज़दीकी जो भी ब्रांच होंगे आप लिस्ट में से यहाँ पे सेलेक्ट बटन पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद से यहाँ पर जो है आपको नीचे की तरफ और कुछ एडिशनल डिटेल्स भरने होंगे, जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले मैरिटल स्टेटस आपसे पूछा जाता है। इसके लिए आपको सिंपली यहाँ पर सेलेक्ट बटन पे क्लिक करना है। अगर आप शादीशुदा हैं तो आप मैरिड सेलेक्ट करेंगे, अगर आप सिंगल हैं तो आप सिंगल सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपसे आपके फादर का या फिर स्पाउस नेम पूछा जाता है। अगर आपकी शादी हो गई है तो यहाँ पर आप अपने पति या फिर पत्नी का नाम भरेंगे। उसके अलावा यदि शादी नहीं हुई है तो आप यहाँ पर अपने फादर यानी पिता का नाम भर देंगे। फिर यहाँ पर नीचे अपने माता का नाम भरेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको नीचे ऑक्यूपेशन बताना होगा, तो यहाँ पर आप ऑक्यूपेशन के बगल में सेलेक्ट बटन पे क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर बताएंगे कि आप स्टूडेंट हैं, रिटायर्ड पर्सन हैं या फिर कुछ और काम करते हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट सेलेक्ट करेंगे, अगर आप जॉब करते थे रिटायर्ड हो चुके हैं तो रिटायर्ड सेलेक्ट करेंगे, वरना आप एनी अदर सेलेक्ट कर लेंगे अगर कोई भी मैचिंग नहीं है तो। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे इस वाले बॉक्स में यहाँ पर आपको एनुअल इनकम बताना होगा, आप साल में कितना पैसा कमाते हैं। आप एनुअल इनकम इन आरएस वाले के बगल में यहाँ पर आप भर देंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपसे आपका पैन कार्ड का नंबर मांगा जाता है, तो बेसिकली यहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड का नंबर भर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको वेरीफाई बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों वेरीफाई बटन पे क्लिक करते ही आपका पैन कार्ड वेरीफाई हो जाता है। यहाँ पर एक पॉपअप भी देखने को मिल जाता है, आप यहाँ पर ओके पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है आपका पैन कार्ड का सारा डिटेल देखने को मिल जाएगा, क्या नाम है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे लास्ट जो है कम्युनिकेशन एड्रेस भरना होता है। यहाँ पर जो है जो भी आप कम्युनिकेशन एड्रेस इस वाले बॉक्स में भरेंगे उसी एड्रेस पे आपका एटीएम कार्ड और चेकबुक भेजा जाएगा। इस बात को आपको ख्याल रखना है और इसी एड्रेस पे जो है आपसे कॉन्टैक्ट भी किया जाएगा। तो यहाँ पर जो है आप कम्युनिकेशन एड्रेस ध्यान से भरेंगे। अगर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस आपके आधार कार्ड वाला ही एड्रेस है तो अब ऊपर एक बॉक्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, आप इस वाले बॉक्स पर टिक कर देंगे। जैसे ही आप टिक करेंगे सेम टू सेम आधार वाला एड्रेस इस वाले एड्रेस में भरा भर दिया जाएगा यहाँ पर ऑटोमेटिक। तो यहाँ पर जो है अगर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस अलग है आधार एड्रेस से तो यहाँ पर आप मैनुअली भर लेंगे। सभी चीज़ों को फिल कर लीजिएगा। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको लास्ट में पिन कोड भरना होगा, यहाँ पर आप पिन कोड भर लीजिएगा। फिर आपको यहाँ पर सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों सबमिट बटन पे क्लिक करते ही आपका खाता खोलने का जो भी प्रोसेस है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपने अकाउंट का वीडियो केवाईसी करना होगा।
दोस्तों, जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, एक पॉपअप यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। यहाँ पर इस पॉपअप में यहाँ पर जो है रेफरेंस नंबर हमें देखने को मिल जा रहा है, जो भी हमने खाता के लिए आप आवेदन किया है उसका यहाँ पर रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो है बेसिकली आपको करना क्या है, यहाँ पर अब आपको वीडियो केवाईसी करना है, तभी आपको आपका खाता नंबर, आपका जो भी एटीएम कार्ड है, सभी चीज़ें मिलेंगी। तो वीडियो केवाईसी करने के लिए यहाँ पर आपको click here to connect with video KYC process का यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको यहीं पे क्लिक करना होगा। दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर इनका जो वीडियो केवाईसी का पोर्टल है वो यहाँ पर खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर जो है आपका सारा डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको बेसिकली सबसे पहले टाइटल भरना होगा, तो यहाँ पर आप मिस्टर या फिर मिसेस अपने हिसाब से टाइटल को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों, टाइटल को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर बेसिकली आपको नीचे आना होगा। नीचे यहाँ पर आपको रिलेटिव का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आपने फादर का नाम डाला है तो आप फादर सेलेक्ट करेंगे, अगर आपने पति या फिर पत्नी का नाम डाला है तो आप स्पाउस सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर नीचे आना होगा। नीचे जैसे ही आप आ जाएगा, यहाँ पर आपको नॉमिनी ऐड करने का भी ऑप्शन दे दिया जाएगा। अगर आप अपने खाते में नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर यस पे क्लिक करेंगे, वरना यहाँ पर नो वाले बटन पे आप क्लिक कर देंगे। अगर आप अपने खाते में नॉमिनी ऐड करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर नॉमिनी का रिलेशन आपको सेलेक्ट करना होगा, फिर यहाँ पर जो है आपको नॉमिनी का और भी डिटेल भरना होगा। तो फिलहाल हम नो पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आपको चेकबुक चाहिए या फिर नहीं। अगर आपको खाते में चेकबुक चाहिए तो आप यहाँ पर यस वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर चेकबुक का जो भी नियम है आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है, क्योंकि यहाँ पर सबका अलग-अलग यहाँ पर नियम होता है। फिर यहाँ पर आपको नीचे आना है, नीचे आपको पर्पस ऑफ अकाउंट ओपनिंग बताना होगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है और आपको बताना है कि आप जो है कौन से पर्पस से अकाउंट ओपन कर रहे हैं। अब यहाँ पर आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला वाला ऑप्शन है, अगर आप जो है पर्सनल सेविंग यानी सेविंग करने के लिए या फिर कुछ खर्चे करने के लिए आप अकाउंट को खोलना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पहले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप डोमेस्टिक यानी घरेलू काम के लिए जो है या फिर सैलरी मंगाने के लिए आप करना चाहते हैं अकाउंट ओपन तो आप दूसरे ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, या फिर आप तीसरे ऑप्शन को अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सोर्स ऑफ इनकम यहाँ पर ऊपर की तरफ एक छूट गया था, तो यहाँ पर हमें सोर्स ऑफ इनकम आपको बताना होगा। तो बेसिकली आप कहाँ से पैसे कमाते हैं वो यहाँ पर भर दीजिएगा, जॉब से, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट से, तो जो भी आप करते हैं अपने बिजनेस का नाम यहाँ पर आप भर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रूफ ऑफ एड्रेस टाइप देना होगा, तो इस पर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है आपको आधार वाला ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक जो है एड्रेस प्रूफ का यहाँ पर जो है आपको देना होगा, प्रूफ देना होगा। तो यहाँ पर आपको एक इमेज जो है आधार कार्ड का यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर जो है आप चूज फाइल पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आधार कार्ड का जो फोटो है आप यहाँ पर अपलोड कर दीजिएगा और उसके बाद आप यहाँ पर नीचे की तरफ नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर दीजिएगा।
दोस्तों, जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर जो वीडियो केवाईसी का पेज है वो खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपसे कुछ परमिशंस मांगे जाएंगे। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन का लोकेशन ऑन रखना है, यहाँ पर आपको कंट्री बताना होगा और यहाँ पर आपको कैमरा का परमिशन देना होगा, फिर माइक्रोफोन यानी माइक का परमिशन ऑन रखना होगा और आपको जो है यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र का इस्तेमाल करना होगा, डायरेक्टली यहाँ पर नीचे बताया गया है। तो इन सभी इंस्ट्रक्शंस का आपको फॉलो करना होगा। यहाँ पर जो भी परमिशंस मांगे जाएंगे आपको यहाँ पर अलाउ कर देना होगा। यहाँ पर सभी परमिशंस को जैसे ही आप अलाउ कीजिएगा, यहाँ पर जो है आपका कंट्री ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नीचे ऑटोमेटिक प्रोसीड का बटन आ जाएगा। यहाँ पर आपको बेसिकली प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ पर प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर जो है एक कॉल इनके वीडियो को ऐसे एजेंट से क्लिक यहाँ पर कांटेक्ट हो जाएगा। हम सिंपली प्रोसीड वाले बटन पे यहाँ पर क्लिक करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पर जो है जो भी इंस्ट्रक्शन है वो दिए जाते हैं। यहाँ पर कॉल नाउ वाले बटन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर होगा क्या कि यहाँ पर जो है आपको 10 बजे से लेकर 7 बजे के बीच में ये काम करना होगा दिन में। तो यहाँ पर जैसे ही आप कॉल नाउ वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा, इनके एजेंट के साथ एक वीडियो कॉल कनेक्ट हो जाएगा। आपको जो है अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड यहाँ पर अपने पास में रखना होगा। साथ ही यहाँ पर आपको जो है एक वाइट पेपर और ब्लैक पेन या फिर ब्लू पेन आपको रख लेना होगा। और वहाँ पर जो है आपसे जो जो वो बातें बोलेंगे, आप बोलेंगे आधार कार्ड दिखाने के लिए, पैन कार्ड दिखाने के लिए और सिग्नेचर करने के लिए, आप वीडियो कॉल पे लाइव वो चीज़ कर दीजिएगा। तो यहाँ पर जो है आपका वीडियो कॉल यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा वीडियो केवाईसी, और आपका खाता नंबर यहीं पे डिस्प्ले पे ही आपको देखने को मिल जाएगा, या फिर आपके मैसेज में भी आपका खाता नंबर जो है भेजने भेज दिया जाएगा यहाँ पर बैंक द्वारा। तो यह उसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल हम इस प्रोसेस को कंप्यूटर से कर रहे हैं और हमारे कंप्यूटर में यहाँ पर वेबकैम यानी कैमरा अवेलेबल नहीं है, जिस कारण से हम वीडियो केवाईसी कंप्लीट करके आपको नहीं दिखाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम लाइव वीडियो केवाईसी करके दिखाएं तो यहाँ पर जो है आपको comment नीचे करना होगा। अगले video में हम आपको वीडियो केवाईसी करके लाइव दिखा देंगे। फिलहाल इस प्रोसेस तक आके आपको यहाँ पर कॉल नाउ वाले बटन पे क्लिक करके यहाँ पर वीडियो केवाईसी कर ही लेना है, तभी आपका अकाउंट सक्सेसफुल ओपन होगा और आपका एटीएम कार्ड, चेकबुक आपके एड्रेस पे भेज दिया जाएगा और आपका खाता नंबर आपको मैसेज में दे दिया जाएगा। आप तुरंत के तुरंत मोबाइल बैंकिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप I N D office से डाउनलोड कीजिएगा और वहाँ से मोबाइल बैंकिंग से पैसे को भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, डाल सकते हैं। सभी सर्विसेज आप इंस्टेंट यहाँ पर कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है ताकि हम आगे के वीडियोस आपके लिए जल्दी जल्दी से बना सकें। चलिए मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।